नमस्क्रा दोस्तों एक बहुत बहुत स्वागत है विंग टेकना है चैनलंग पर आज हम करने वाले बहुत अच्छा काम करता इवन दो बहुत जिदा आपश नहीं है ब्लकुल जबर दस्ते हलकि बारिश हो उससे अपरेट कर पा रहा हूं बढ़िया काम करता है फिजिकल ओवर्विव आपको फटा फट देता हूं स्पेसिफिकेशन में आपको यहां नहीं बताऊंगा अल्ड़ी अन्बोक्सिंग वीडियो में बता चुका हूं इसलिए थोड़ा स्लोवर करता है बटियस एक्ट वरी फाइन बात करो मैं आपको सेटिंग्स में आपको दिखाता हूं मैं लेटेस अपडेट पर चलना हूं और यहां पर डिवाइस के स्पेसिफिकेशन और भी एक्स्ट्राज देख सकते हैं यहां पर देख पा रहे हैं एंड्रोड 11 पर चल रहा है हेलियो जी फाइप से पर्चेस किया है अगर आपकी पर्चेस काने चाहते हो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है जाकर कि उससे पर्चेस कर सकते हैं डिवाइस का पैकेश बहुत ही अच्छा है डिवाइस लाइट वेट है स्लीक है बहुत जाता थिक नहीं है अल्वेज ओन डिस्प्लेय आता है उपर प्रोक्जिमिटी सेंसर आप इसमें देख सकते हैं जो के पोको एफ 3 GT में नहीं है फ्रेंट कैमरा जो साइड में प्लेस करता है अगुको डिस्पले में तो कहीं भी इस्यू न यहींगी पर्फॉरमस की बात करते हैं तो पर्फॉरमस के मामले मेरी बहुत यह अच्छा काम करते हैं बहुत अच्छे से लेघ्ट वाल में कोई Altman नहीं आने वाली है एवन अन्क्दिप्र दॉन के अगर इस प्राइस सेग्मेंट को कंसेर करते हैं तो रियल मी का अप्टिमाइज़ेशन भी बहुत अच्छा कर रखा उन्होंने कैमरा 64 मेन कैमरा है 8 मेगापिक्सल का अल्टरा वाइड है प्लस टू प्लस टू के आपको कैमरे मिल जाते हैं और आपको कुछ सेम्पल से हा में दिखायता हूँ यह नॉर्मल शॉट है 64 मेडापिक्सल अला बिल्कुल नॉमल शॉट है को इस में मैने फिल्टर नी डाला यह अल्ट्रा वाइड शॉट है बिना फिल्टर का है यह यह भी और आप उसे देख सकते हैं अच्छे से और यह श एक और सेंपल आपको दिखाता हूं, जिसमें college management और आपको focusing speed भी कितनी अच्छी है, आप देखिए focusing कितनी फास्ट और quickly करता है, जो के 1080-60 fps में थोड़ी सी बिकार है, next time बात करें, इसके 30W का charger मिलता है, और device को बहुत quickly charge करता है, even battery backup इसका बहुत अच्छा है, so overall मैंने common users के साब थे, एक normal users के साब से कि day life में कितना अच्छा एक phone perform करता है, फिर भी अगर आपकी कोई कोई है, तो नीचे comment box में comment कर सकते, so अगर मैं अपने final verdict किया conclusion की बात करूँ, तो ये phone मुझे बहुत पसंद आया, एक mid range phone है, मैंने 14,000 का इसा purchase के था, flip card के sale में, और overall मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा ये phone, अगर आप चाते हैं under 14,000 को device, तो ये आप ले सकते हैं, हमेशे की तरह best buy link जो इसका आपको नीचे description मिल जाएगा, जाके आप आप सारे variants के link मिले हुए, जाके वहाँ से आप buy कर सकते हैं, बहुत शानदर phone package है, और सस्ती price में एक अच्छा device आपको मिलता है,